वजन घटाओ केंद्र से फंड पाओ ये कोई सरकारी स्कीम नहीं बलकि उज्जैन के सांसद अनिल फिरोजिया को केंद्रिय मंत्री नितिन गडगरी की तरफ से दिया गया चालेंज था जिसे उन्होंने पूरा कर अपने संसदिये शेत्र के लिए 2300 करोड का फंड हासिल कर लिया दरसल नितिन गडगरी ने 23 फरवरी 2022 को अनिल फिरोजिया के सामने शर्त रखी थी कि वो अपना वजन कम करके दिखाएं गडगरी ने कहा था कि वो जितने किलो वजन घटाएंगे उतने हजार करोड रुपे उनके संसदिये शेत्र के विकास के लिए दिये जाएंगे इसके बाद फिरोजिया शरीर से चर्बी घटाने में जुट गए महस तीन महीने में ही उन्होंने बारा किलो और साथ महीने में 32 किलो वजन कम कर लिया नितिन गडगरी ने भी अपना वादा निभाया और 32,000 करोड रुपे में से 2300 करोड रुपे मन्जूर कर चुके है फिरोजिया ने बताया कि जब चालेंज मिला तब उनका वजन 130 किलो था शेत्र के विकास की बात आई तो वजन कम करने की ठान ली अभी 6 मिने पहले माननी है आमारे परिवान मंत्री उज्जियर आयते नेशनल हाईवे का सिलम नास कर लिए तब मेरा बजन लडबग 130 के लडबग था के जी तब मेरे उनसा कोई मंच में डिमांड करी थी उन्होंने कहा था कि सांसाज जी अगर आप एक किलो बजन कम करेंगे तो मैं आपके उच्जे नालुर संसिरी शेथर के लिए पर किलो पर एक हजार क्रोन पर निकास के लिए दूँगा तो मोदी जी कहते ही है अपने संसदिये शेत्र के विकास के लिए 32,000 करोड रुपे पाने वाले अनिल फिरोजिया शायद सबसे महंगे सांसद है बता दें कि ये राशी केंद्रिय परिवाहन विभाग की तरफ से उच्जेन के विकास के लिए दी जा रही है इस राशी से हाईवे और रोपवे का निर्मान किया जाएगा अगर रोड की हमारी डिमांड थी तो गोसला से अगर 25 किलो मेटर का रोड पर लिख्टा दारी थी तो जब मेरे बात प्रिकों ने बला कि नहीं नहीं 11 अक्टूबर को पीएम नरेंद्र मोदी महाकाल लोग का लोकारपन करने उज्जेन पहुँचे थे उनके स्वागत के लिए हैली पैट पर पहुँचे सांसद अनिल फिरोजिया से पीएम ने वजन कम करने को लेकर बात की थी सांसद ने बताया था कि उन्होंने अब तक कुल 32 किलो वजन कम किया है जिस पर पीएम मोदी ने अनिल फिरोजिया की तारीफ की इसके अलावा उन्हें और वजन घटाने के लिए प्रेरित भी किया आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चानल टीवी नाइन भारत वर्ष झाल